प्रिय दोस्तों, नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे U Ko यू kab padhte hai, U Ko यू kab padhte hai। देखिए और समझते हैं। देखिए, यदि किसी शब्द में, यदि किसी शब्द में यू के बाद, यू के बाद एक अक्षर, यदि किसी शब्द में यू के बाद एक अक्षर छोड़कर आई आता हो, यदि किसी शब्द में यू के बाद एक अक्षर छोड़कर आई आता हो तो वहाँ पर यू का उच्चारण सामान्यतया यू किया जाता है। उदाहरण के लिए आपके सामने है, देखिए यहाँ पर देखिए यू है और यू के बाद एक शब्द एन को हमने छोड़ दिया और उसके बाद आई आ रहा है, तो यहाँ पर यू का उच्चारण यू किया जाएगा। तब इस शब्द का संपूर्ण उच्चारण हो जाएगा यूनियन। ठीक उसी प्रकार इस वाले शब्द को देखिए, इस वाले शब्द में यू के बाद एन को हमने छोड़ दिया और उसके बाद आई आ रहा है जो हमारे इस नियम का पालन कर रहा है, तो यहाँ पर इस यू का उच्चारण यू किया जाएगा और इस शब्द का संपूर्ण उच्चारण हो जाएगा यूनिट। अब इसकी परिभाषा पर चलते हैं। देखिए, U Ko यू kab padhte hai। यदि किसी शब्द में यू के बाद एक अक्षर छोड़कर आई आता हो तो वहाँ पर यू Ko यू पढ़ा जाता है, जिस प्रकार यहाँ लिखा है यूनियन और यूनिट।
इस वीडियो में इतना ही। Thank you, have a nice day.